हलो दोस्तों आप सबका आयार कॉंसेप्शन कंस्रिक्शन्स में फिर स्वागत है अगर आप मेरे चानल में पहली बारा हैं तो ज़रू सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को एन तक देखे अगर आपको आपका खुद का प्लान और डिजाइन चाहिए नीचे आप एक नमबर देख सकते हैं उस नमबर पे वाट्साप कर लीजिए या कभी भी कॉल कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं आइडल और थमनेल में आपने देखा करेंगे और दो शॉप्स मिलेंगे तो चलिए ग्राउंड फोर से स्टार्ट करते हैं इस आप देख सकते हैं आपको फोर्टीन फीट लवन इंचिस बट्वन इन फीट की बहुती बहुती बहुतरीन पार्किंग मिलेगी यहां पे इस टेर्किस दिखा दिया है मैंने तो र पोजिशन भी मैंने दिखाए रहे हैं पूरे आपको 9 x 18 के कॉलम्स मिलेंगे इसमें सामने आगे की तरफ दो रोलिंग शुटर दिखाया मैंने तो चलिए आगे चलते हैं यहां पे में डोर आ जाएगा आपका यहां से अपके घर के लिए आपको एंटी मिल जाएगी लिए रहा से आपको यहां पे एक चोड़ी सी बात्रूम मिल जाएगी 10 feet 3 inches by 12 feet की यहां पे water दिखा दिया है तो आप देख सकते हैं लिए रहा के exact पीछे आपको 13 feet 6 inches by 11 feet 10 inches की एक बेडरूम मिलेगी इसे आपको मिलेगा एक common बात्रूम भी यहां से आप देख सकते हैं 6 feet 11 inches by 4 feet 6 inches का सबसे back side आप देख सकते हैं 12 feet 6 inches by 13 feet 6 inches की एक बेडरूम मिलेगी आपको इसे attached बात्रूम मिलेगा आपको 4 feet 6 inches by 6 feet 11 inches का इसके left side आप देख सकते हैं open kitchen में डैनिंग मिल जाएगा 14 by 13 feet 10 inches का और यह एरिया सपरेट से मिलेगा आपको और डैनिंग और kitchen से आप देख स 2 inches by 6 feet 2 inches का यह था ground floor में 3 bedroom house इसके अलावा आपको 1st और 2nd floor में 2 bedroom के 4 घर मिलेंगे ऐसे आपने देखा ground floor का plan था यह तो चले यहां से ओम उपर चटके आ जाता है हमारे जो है टिपिकल प्लान है यह 1st और 2nd floor का तो यह staircase आप उपर चटके यहां पर आ जाएंगे आपको यह balcony मिल जाएगी यहां से आप देख सकते हैं यह एक main door मिलेगा यहां पर main door मिलेगा तो चले सबसे आगे के घर के बारें बात करते हैं यहां से आप entry करेंगे आपको मिलेगा living area 13 by 17 feet 2 inches का living area मिलेगा आपको TV cabinet यहां पर दिखाया है और sitting area यहां पर मिलेगा आपको living area से आप द bedroom को आपको मिलेगा attached bathroom 6 feet 11 inches by 4 feet का और यहां पर आपको मिलेगे 5 by 4 feet की balcony अब देख सकते हैं living area से यहां पर kitchen और dining मिल जाएगा kitchen यहां पर 9 by 10 feet का kitchen मिलेगा आपको 8 feet 1 inches by 10 feet 1 inches का dining area मिल जाएगा अब देख सकते हैं kitchen से common bathroom भी मिल जाएगा 6 by 10 feet का इससे आप utility की तरह भी योज क सकते हैं तो चले back side के घर के तरफ आजाते हैं यहां पर main door आपका मिल जाएगा 19 feet 9 inches by 16 feet 9 inches का living area मिलेगा यहां पर आपको बिल्कुल लीचे आपने देखा होगा same वैसे ही बड़ा सा जबदस living area मिलेगा तो यहां से आपको एक bedroom 13 feet 6 inches by 11 feet 10 inches की बिल्कुल नीचे की bedroom आपको मि प्रूम दियाए 6 feet 11 inches by 4 feet 6 inches का और पैक से आपको 12 feet 6 inches by 13 feet 6 inches की एक और बेदर मिलेगी विद अटाज पाथ 4 feet 6 inches by 6 feet 11 inches का सबसे लेट से आप देख सकते हैं नीचे आपने देखा होगा same size का kitchen और dining area मिलेगा आपको utility के साथ आप देख सकते हैं कॉलम पोजीशन बहुती क्लिय दिख रहे हैं इसमें पूरे आपको 9 by 18 के column 9 by 18 inches की column मिल जाएंगी इसमें तो यह था हमारा typical floor plan जो की first and second floor के लिए same plan है जैसे आपने देखा आज का plan था 40 by 60 feet में 3 bedroom का एक घर और 2 bedroom के 4 घर का plan design किया है elevation तो आपने starting में थोड़ा सा देखा होगा अगर आपको अच्छा लगा और इसका plan पसंद आया है तो like कर दें और अभी तक आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए इसे फले मैं आपको बता दो यह plan जो था हमारे एक client के ल हुआ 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 है हुआ है नहीं लेगा चैनल सब्सक्राइब नहीं कि अच्छा है तो चैनल सब्सक्राइब खाही है तो जो जो कि अटें पाल झाल झाल